बार फिर से मेरे प्यारे भाई लोगों को मेरा सादर प्रणाम। कैसे हो आप सब लोग? I hope आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी और उस तैयारी को प्यारे भाई लोगों को और भी बेहतरीन बनाने के लिए, आपका रिवीजन और भी तगड़ा करने के लिए मैं आपके लिए लाया हूँ कुछ क्वेश्चन। अगर आपको जितने भी आंसर आते थे तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है। चलिए मेरे दोस्त शुरू करते हैं क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, uttarakhand का राज्य वृक्ष क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन है, uttarakhand का राज्य वृक्ष क्या है? तो लगभग सभी भाई लोगों को पता होगा, uttarakhand का राज्य वृक्ष बुरांस है। uttarakhand का राज्य वृक्ष बुरांस है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉन्ग स्टाफ फॉल किस जनपद में स्थित है? लॉन्ग स्टाफ फॉल किस जनपद में स्थित है? तो लॉन्ग स्टाफ फॉल है जो चमोली जनपद में स्थित है, ठीक है। लॉन्ग स्टाफ फॉल चमोली जनपद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भानुमति जल स्रोत किस नदी में स्थित है? भानुमति जल स्रोत किस जनपद में स्थित है? तो भानुमति जल स्रोत पौड़ी गढ़वाल में स्थित है, ठीक है। भानुमति जल स्रोत पौड़ी गढ़वाल में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शूलकुंड किस जनपद में है? शूलकुंड किस जनपद में स्थित है? तो उत्तरकाशी में आपका शूलकुंड है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, तिलाड़ी नरसंहार घटित हुआ था, ठीक है। तिलाड़ी नरसंहार कब घटित हुआ, यानी कि रवाई कांड कब हुआ था, ठीक है। 30 मई 1930 को रवाई कांड हुआ था। और ये तिलाड़ी हुआ कहाँ था मेरे दोस्त? टिहरी में। टिहरी में एक जगह का नाम है तिलाड़ी मैदान, ठीक है। तो वहाँ पे ये घटना हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, हरेला क्या है? तो हरेला एक त्यौहार है मेरे भाई। हरेला क्या है? हरेला त्यौहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, uttarakhand की महिला का प्रसिद्ध परंपरागत आभूषण जो तिलहरी पहना जाता है वो कहाँ पहना जाता है? तो तिलहरी कहाँ पहना जाता है? गले में, ये आपने याद रखना है, ठीक है। तिलहरी कहाँ पहना जाता है? गले में पहना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, uttarakhand का ऐसा मंदिर जहाँ रावण की पूजा होती है। uttarakhand का ऐसा मंदिर जहाँ रावण की पूजा होती है तो ये है बैरास कुंड, ठीक है। बैरास कुंड मंदिर जो चमोली जनपद में है, यहाँ रावण की पूजा होती है। और एक और क्वेश्चन है इसी के ऊपर कि uttarakhand में ऐसा कौन सा मंदिर है जहाँ दानव की पूजा होती है? तो दानव की पूजा होती है राहु मंदिर है, ठीक है, जो राहु मंदिर पौड़ी गढ़वाल में है, यहाँ दानव की पूजा होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, प्राचीन शैलचित्र वाली लाखों गुफा स्थित है। तो लाखों गुफा कहाँ स्थित है? लाखों गुफा अल्मोड़ा में है। लाखों गुफा कहाँ है? अल्मोड़ा में है। वहीं एक क्वेश्चन और है, गोरखिया गुफा, ठीक है। गोरखिया गुफा कहाँ स्थित है? ठीक है, तो गोरखिया गुफा कहाँ है? चमोली में है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत में कैलाश पर्वत को क्या कहा गया? महाभारत में कैलाश पर्वत को क्या कहा गया? तो महाभारत में कैलाश पर्वत को हेमकूट कहा गया है। महाभारत में कैलाश पर्वत को हेमकूट कहा गया है, ठीक है। नीचे है नेक्स्ट क्वेश्चन, लिपुलेख दर्रा स्थित है। लिपुलेख दर्रा कहाँ स्थित है? तो लिपुलेख दर्रा है आपका पिथौरागढ़ में, और इसी लिपुलेख दर्रे के जरिए से मानसरोवर यात्रा पूरी होती है, ठीक है। यही रास्ता है मानसरोवर तक पहुंचने का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, नंदौर दून किस जनपद में स्थित है?
नंदौर दून किस जनपद में स्थित है? तो नंदौर दून आपके नैनीताल में है और ये वन्य जीव अभ्यारण्य है एक, ठीक है। नंदौर क्या है? वन्य जीव अभ्यारण्य है और इसकी स्थापना कब हुई? 2012 में, 2012 में इसकी स्थापना हुई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें, निम्न में कौन सा जलाशय uttarakhand में स्थित है? निम्नलिखित में कौन सा जलाशय uttarakhand में स्थित है? तो नानक सागर उधम सिंह नगर में है, सात ताल भी है, हरिपुरा भी है और उपयुक्त सभी, ठीक है। तो उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सभी uttarakhand में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कत्यूरी राजवंश का संस्थापक कौन है? बहुत बारी पूछा जाता है क्वेश्चन पेपर में। कत्यूरी राजवंश का संस्थापक कौन है? तो बसंत देव, बसंत देव कत्यूरी राजवंश का संस्थापक है। और इस पहला वंश कौन सा था? खरपर वंश, ठीक है, खरपर वंश का, ठीक है, खरपर वंश का है ये, ठीक है। खरपर वंश का संस्थापक बसंत देव है और कत्यूरी वंश का भी कौन है? बसंत देव है, ठीक है। नेक्स्ट और सबसे लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, निम्नलिखित में से किस जिले में सबसे अधिक वन पाए जाते हैं? ठीक है, किस जिले में सबसे अधिक वन पाए जाते हैं? तो पौड़ी में है, ठीक है, पौड़ी गढ़वाल में सबसे अधिक वन पाए जाते हैं। आई होप गाइस आप लोगों को ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छे लगे होंगे और आपका रिवीजन भी बहुत अच्छे से हो रहा होगा। तो प्लीज़ इसी तरह की वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आगे भी इसी तरह का रिवीजन आपका होता रहे। थैंक यू सो मच, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में मेरे दोस्त।